आप सभी किसान भाईयों को मेरा नमश्कार मैं पंकज आज आप सभी के सामने एक नई वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं आज इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है कि कैसा प्लांट लिया जाता है कितने साल का पौधा लगाया जाता है किसान भाईयों ऐसे जब अगर् प्लांट शडियो किश्कार करें तो Phamaly और सही जो वत माना जाता है क्योंकि इस टाइम पे जो है क्युआ भाई हमाना जाता है कि इस टाइम पर चालन्ट पर ग्रोफ नहीं करें इस टाइम पे ग्रोथ एकदम रुकी हुई होती है आप अगर कहीं बाहर ब्लांटेशन करना चाहते हैं या कुरियर से आप ब्लांट मंगवाना चाहते हैं तो इस टाइम पे आप असानी से मंगवा सकते हैं और इस टाइम पे रिस्क भी कम होता है अब बिभू आप इस वीडियो में देख रहे हूंगे कि जो हम पूदा आपको खा़के दिखा रहे हैं तो अभी बडियों में वैसे काफी लुगों की र्कॉर्मेंट्ट रहती है की प्लांटेशन करनी हैं लेकिन हम आपको दिखाते हैं वीडियो के दौरण के क्यों के प्लांटेशन निवेंबर में की जाती है अब अभिवी वीडियो में देख रहे होंगे की प्लांट की जड़ें देखिए यह चोटी चोटी जड़े होती है यह जमीन से माइक्रो न्युट्रियन्स उठाती है और जो एक इन जानी के ओपर होती है सारे पोशक तक तो इन जड़ों के ही थ्रू जाते हैं और बरसात के दिनों में देखा जाए तो प्लांट जो तो ग्रोथ में होता है और उस टाम पे अगर हम उसे उठाड के कहीं कुरियर से कहीं भेज रहे हैं तो वो गलत होगा और आप देख सकते हैं कि ग्राफ्टिड प्लांट कैसा होता है देखिए इसमें भी यह प्लांट ग्राफ्टिड है एक्चरेम 99 प्लांट है यह तो हमारे ईसाब से सही टाइम जो है तो नुवेंबरल दू फब्राइगम तक है अगर आप ते ला किसी रिस्क की काम करना चाहेंगे तो पर अगले डॉपिक यह था फी बात करें तो हमारे पास जो है तो चार तरह की विर्याटिस हैं जो इलाकों में काम करती है जैसे HRM 99, Tropic Sweet जो कि Australian Variety है, Dorset Golden और Anna, तीनों Variety जैसे Golden की बात करें तो Golden का जो Dorset Golden है उसका Color Yellow में आता है, Anna Red Color में आता है और Tropic Sweet भी Red Color में आता है और Sweetness बहुत अच्छी एंड की, जो HRM 99 है उसमें खुछ एक स्प्रेग करने पढ़ती है तब जाके उसका कलर से अठाता है और साथ में उसका खटा मीटा देस्टा करें अधिक जानकारी के लिए हमने जंबर जी कॉल कर सकते हैं थैंक्यू